Hello everyone, welcome you all once again at Lokesh sir unlimited study zone. Chapter हमारा चल रहा है, क्या चल रहा है भाई? प्रकाशिक यंत्र, चैप्टर नंबर नाइन प्रकाशिक यंत्र। और लगभग हम इस चैप्टर के एंड पे पहुँच चुके हैं, है ना। चैप्टर काफ़ी बड़ा था, आप लोग इसको बहुत अच्छे से पढ़ते रहिएगा क्योंकि अठारहवां या उन्नीसवां लेक्चर हम यहाँ पे स्टार्ट कर चुके हैं इसका। हम्म। और अब हम इसके टॉप लेवल ऑफ डिफ़िकल्टी पे हैं, मतलब कठिनता का स्तर सबसे ज़्यादा है। कल आपने देखा एक खतरनाक सा डेरिवेशन है ना, सरल सूक्ष्मदर्शी सबने घर में पढ़ लिया होगा। जिन लोगों ने पढ़ लिया है उनको ये थोड़ा पढ़ा पढ़ा लगेगा, जो नहीं पढ़े हैं प्लीज़ पढ़ करके आइए। तो पहले मैं इसकी पूरी प्रोसेस आपको बता देता हूँ कि सरल सूक्ष्मदर्शी कहाँ पर फेल होता है। देखिए आपको याद होगा कल मैंने बताया था कि सरल सूक्ष्मदर्शी का डेरिवेशन था m is equal to D upon F, याद है, प्लस वन। और ये था स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर ये डेरिवेशन बढ़ा हुआ था। आपने देखा था कि आवर्धन बढ़ाने के लिए f का मान क्या करना पड़ता था, कम करना पड़ता था। मैंने आपको बताया था कि बट f का मान एक लिमिटेड टाइम तक आप कम कर सकते हो। अगर आप f का मान फोकस दूरी कम करोगे तो पावर बढ़ेगी। पावर क्या होगी? बढ़ेगी। मोटा होता जाएगा लेंस। क्या होता जाएगा बेटा? मोटा। और जितना मोटा लेंस होगा बेटा, क्योंकि आपका जो प्रतिबिंब बन रहा है ना वो आभासी बन रहा है। क्या बन रहा है? तो एक तो परेशानी वाली बात आभासी है, समझ गए ना। आभासी प्रतिबिंब पर्दे पर प्राप्त होता नहीं है, एक तरीके का इल्यूजन होता है। क्या होता है? इल्यूजन, भ्रम मतलब कुछ है, इल्यूजन मतलब भ्रम, कुछ है। जैसे आपको जो दिखता है प्रतिबिंब लेंस में तो वो किसी सतह पर नहीं बनता है, वो एक इल्यूजन टाइप का एक भ्रमित सरफेस आपकी बन के दिखाती है, फिर भी हमको दिखाई देता है। वो हमारे ब्रेन का कमाल है। किसका कमाल है? ब्रेन का। चलिए, तो उस दिशा में हम नहीं जा रहे हैं। हमारे कहने का मतलब ये है कि आभासी की जब अगर आप फोकस दूरी कम कर रहे हो तो लेंस का डिस्टॉर्शन, इमेज का डिस्टॉर्शन, यानी इमेज विकृत होने लगती है, बिगड़ने लगती है, खराब होने लगती है। तो अब हमारे पास क्या प्रॉब्लम, अब हमारे पास क्या हो सकता है कि भाई देखो आपके पास ये चीज़ है कि आप दो लेंस का इस्तेमाल कर सकते हो। फिर आप कहेंगे सर अच्छा इस तरीके से हम तीन लेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं, दो से ज़्यादा का, यानी कि हम तीन का इस्तेमाल कर देंगे। देखिए आप जितने ज़्यादा लेंस इस्तेमाल करेंगे आपके प्रतिबिंब की ब्राइटनेस उतनी कम हो जाएगी। क्या हो जाएगी? ब्राइटनेस उतनी कम हो जाएगी, क्योंकि लेंस खुद ऊर्जा खा के गर्म होता है। क्या होता है? ऊर्जा खा के गर्म होता है, आपके प्रकाश किरणों को अवशोषित करता है। इसलिए दिमाग में ये रखिएगा कि ये नहीं कि आप दस लेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं, ऐसा कभी हो नहीं सकता है। मैक्सिमम एक दो या मैक्सिमम से मैक्सिमम तीन लेंस। कितने लेंस? तीन लेंस। आई बात समझ में? आइए तो देखते हैं संयुक्त सूक्ष्मदर्शी क्या है। मतलब दो लेंसों को मिला करके आवर्धन क्षमता कल हमने बताई थी सरल सूक्ष्मदर्शी में कितने एक्स, टेन एक्स, यानी कि दस गुना। अब इसको हमको बीस गुना, तीस गुना, पचास गुना करना है तो हमको ये कॉम्बिनेशन यूज़ करना पड़ेगा, ये हमको व्यवस्था यूज़ करनी पड़ेगी। इसको हम बोलते हैं संयुक्त सूक्ष्मदर्शी। समझ में आ गया जी? कल के जैसे इसके दो केस बनेंगे। पहला, अंतिम प्रतिबिंब आप देखना चाहते हैं, कहां देखना चाहते हैं? स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर। और दूसरा, अंतिम प्रतिबिंब आप देखना चाहते हैं कहां पर? अनंत पर। तो दो केस बनेंगे। और आखिरी वाला तो आप जानते ही हैं भैया, प्रतिबिंब अनंत पर बने तो वस्तु कहां पर रखेगी? फोकस पे। तो बस उसमें छोटा सा परिवर्तन आएगा। पहले हमने पहला प्रतिबिंब बनाया है, किरण पथ मैंने बनाया है, जब अंतिम प्रतिबिंब कहां पर बने? डी पर बने। डी लिख दिया है, लिखने में बहुत बड़ा होता है। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, स्पष्ट दृष्टि की, तो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी भी आप यहां पर लिख सकते थे, ठीक है भाई। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी भी आप यहां पर लिख सकते थे, बट यहां पे जगह कम थी तो मैंने डी लिख दिया है। ओके, ठीक है जी बच्चों, चलिए जी अब देखिए इसको आगे सॉल्व करते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपके पास क्या होता है, एक वस्तु होती है, एक दो लेंस है यहाँ पर। पहले लेंस को बोला जाता है अभिदृश्यक, अभिदृश्यक को इंग्लिश में बोलते हैं ऑब्जेक्टिव लेंस, तो मैंने ओ पर लिखा ओ बी, ओ बी जे। और दूसरा होता है नेत्रिका लेंस, यानी जो आंखों के पास रहता है, आंखों के अंदर नहीं। टेलीस्कोप में दो लेंस हुआ करते हैं, एक जिससे आप देखते हो, नीचे एक जो रखा रहता है जिससे वस्तु दिखती है, तो जिसके सामने मकोड़ा, कीड़ा मकोड़ा जो भी रहता है, लेते हैं ना अपन स्लाइड में देखने के लिए, मच्छर मक्खी, तो ये जो होता है, जो ये सामने वाला होता है उसको बोलते हैं अभिदृश्यक। क्या बोलते हैं? याद रखना इसकी फोकस दूरी बहुत कम होती है। क्या होती है? बहुत कम। ये मुझे याद रहता है। कैसे याद रहता है? आपने देखा होगा जब आप लेंस में किसी चीज़ को रख करके देखते हो तो उसमें ज़्यादा गैप नहीं होता है, केवल वो जो बड़ा वाला लेंस होता है ना उससे केवल थोड़ा सा गैप रहता है, और नीचे वो जिस पैन में रखा रहता है इतना सा गैप होता है। ये नहीं कि आप उसको इतना बड़ा गैप को कर दो, क्योंकि आप ज़्यादा मूव उसको कर सकते ही नहीं हो। पैथोलॉजी वालों को देखा होगा ना, टेस्ट निकालते हुए हल्का सा फोल्ड करते हैं, मोड़ते हैं, तो हल्का ही हल्का सा हिलता वो, मतलब वो जो सामने वाला लेंस लगा हो उसकी फोकस दूरी कोई ज़्यादा, इसकी फोकस दूरी बहुत कम होती है। इसकी फोकस दूरी क्या होती है? कम होती है। चलिए ये हो गई बात। इसके बाद इसमें लगा होता है दूसरा लेंस जिसका नाम है नेत्रिका लेंस। क्या लगा होता है? नेत्रिका लेंस। आइए प्रकाश किरण लेते हैं। प्रकाश किरण जाती है ऑब्जेक्टिव लेंस से टकरा करके, पहली किरण फोकस से होके जाएगी, इधर जाएगी। याद रखना है जो आपको ऑब्जेक्ट रखना है वो ऑब्जेक्टिव लेंस यानी कि अभिदर्शक लेंस के फोकस के पीछे रखना है। फोकस के कहाँ रखना है? आगे रखोगे तो बन जाएगा आभासी प्रतिबिंब। क्या बन जाएगा? आभासी। तो आपको पहला प्रतिबिंब वास्तविक बनाना है। कैसा बनाना है? वास्तविक। तो देखिए आपने ऑब्जेक्ट रखा, पहली प्रकाश किरण फोकस से होते हुए यहां पर आ गई। दूसरी प्रकाश किरण जो है ये चली भैया सीधे सीधे ऑप्टिकल सेंटर से, यानी प्रकाशिक केंद्र से, बिना किसी विस्थापन, बिना किसी डेविएशन के, विचलन के सीधे आ गई। बोलो हाँ है ना?